Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे ये ब्यूटीफुल baggy Abaya ki cutting stitching बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, video को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं हमेशा इस तरह की वीडियो पोस्ट करती रहती हूँ। सो गाइज़, ज़्यादातर मैं रिक्वेस्टेड वीडियो ही बनाती हूँ, यानी मेरे सब्सक्राइबर और इंस्टाग्राम के जो फॉलोअर्स हैं उनको जिस तरह की ड्रेस का ट्यूटोरियल चाहिए अक्सर मैं इसी टाइप की वीडियो पोस्ट करती रहती हूँ। एंड ये वीडियो भी रिक्वेस्टेड वीडियो है और ये बहुत ही आसान है, आप आसानी के साथ घर पर बना सकते हैं। बस आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। एंड ये जो साइज़ है ये अडल्ट साइज़ है, यानी जो यंग गर्ल्स और लेडीज़ हैं उनको फिट आएगा। सो, इसका जो मेजरमेंट है वो मैं आगे आपको वीडियो में दिखाती जाऊंगी। सबसे पहले आप यहाँ मटेरियल देख लीजिए। ये Abaya बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन मीटर फैब्रिक लिया है। फैब्रिक आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर बबल साटन फैब्रिक लिया है। ये काफ़ी हैवी फैब्रिक है, यानी जो Abaya के लिए फैब्रिक होते हैं ये बिल्कुल वैसा ही है, काफ़ी थिक और हैवी मटेरियल है। तो कटिंग से पहले मैं आपको अपने फैब्रिक की डायमेंशन दिखा देती हूँ। देखिए, किनारे वाली साइड से मैंने डबल फोल्ड किया है, ये लेंथ वाली साइड है और इसकी जो लंबाई है वो 57 इंच है। इसके बाद मैं आपको इसका अरज दिखा देती हूँ, यानी जो इसकी विड्थ है जहाँ से धागे निकलते हैं ये वाली साइड इसकी अरज की होती है। तो जो इसका अरज है वो 58 इंच है। सो यहाँ पर हमने बड़े अरज वाला फैब्रिक लेना है ताकि हमारे Abaya में काउल शेप अच्छे से आए। अब ये वाली साइड आप अपने Abaya की लेंथ वाली साइड डिसाइड कर सकते हैं। फैब्रिक अगर आपकी लंबाई कम है तो इसमें आप कम भी कर सकते हैं और अगर ज़्यादा है तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब देखिए, मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लिया है और यहाँ से हम कट करके निकाल देंगे, यानी हमने इसको दो में डिवाइड कर लेना है। तो मैं यहाँ पर डेढ़ डेढ़ मीटर के दो पीस में इसको डिवाइड कर लूँगी। एक पीस मैं हटा दूँगी जो हमारा बैक वाला पार्ट बनेगा और फ्रंट वाले पार्ट के लिए हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। ये फोल्ड वाली साइड है, यहाँ से मैं सवा सवा इंच पर एक मार्क करूँगी नीचे तक और इस मार्क को मैं पूरा मिला दूंगी, यानी अभी मैं डॉट डॉट करके मार्किंग कर रही हूँ। उसके बाद इंची टेप की हेल्प से एक सीधा मार्क कर दूंगी। अब इसी मार्क पर हमने एक सिलाई करनी है। सो ये जो सिलाई करेंगे ये हम बटन पट्टी के लिए कर रहे हैं। ये मार्किंग करने के बाद अब हमने देखिए जिसकी फोल्ड वाली साइड है या सेंटर में छोटे छोटे दोनों तरफ नॉचेस लगा लेने हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर सिलाई करनी है। सिलाई करने के बाद अब देखिए इसको मैं ओपन कर लेती हूँ और जो हमने नॉचेस लगाए थे उनको हमने सिलाई के सामने रखना है और यहाँ पर आयरन की हेल्प से इस पट्टी को पट कर लेना है, यानी हमने इसको इस तरह से आयरन की हेल्प से सेट कर लेना है। सो यहाँ पर जो हमारा नॉच है वो सेंटर में आएगा और इस तरह से पट्टी की क्रीज दोनों साइड में बन जाएगी। सो इस तरह से आप देख सकते हैं ये हमारी बटन पट्टी बन चुकी है। बस एक सिलाई लगाकर हमने आयरन किया है। इसके बाद अब हमने इसकी कटिंग करनी है। तो बैक वाले पार्ट को डबल फोल्ड करके रखेंगे एंड इसके ऊपर हमने ये फ्रंट वाला पार्ट रखना है जिस पर हमने बटन पट्टी बनाई है। तो इसकी मैं रॉन्ग साइड ऊपर की तरफ रखूँगी और राइट साइड अंदर की तरफ। दोनों की फोल्ड वाली साइड एक तरफ रहेगी, ओपन वाली साइड एक तरफ रहेगी। फैब्रिक को अच्छे से सेट करके रखेंगे। इसके बाद यहाँ से हमने आगे की तरफ 25 इंच पर यानी 25 इंच पर एक मार्क करना है। नेक से लेकर स्लीव की लेंथ हमारी 25 इंच है तो यहाँ पर मार्क कर लेंगे। अब इस मार्क के सामने हमने नीचे की तरफ 2 इंच पर मार्क करना है। तो देखिए इंची टेप को हमने ऊपर की तरफ मिलाकर रखना है और 2 इंच पर मार्क करेंगे। इसके बाद अब हमने यहाँ से अपनी स्लीव ओपनिंग लेनी है यानी 5 इंच और 1 इंच इसमें मार्जिन ऐड कर लेंगे तो 6 इंच पर हमने मार्क करना है इस तरह से। अब हमने देखिए ऊपर की तरफ आधा इंच हमारा ये मार्जिन में चला जाएगा। इसके बाद यहाँ से हम अपने Abaya की लेंथ लेंगे तो Abaya की लेंथ में लगभग हमारा 1 से 1.5 इंच नीचे की तरफ सिल जाएगा और ये 55 इंच पर रेडी हो जाएगा। इसके बाद इसका जो नीचे की तरफ दामन रहेगा यानी घेरा रहेगा वो मैं 15 इंच ले रही हूँ। अब इन दोनों मार्क को हमने इंची टेप की हेल्प से इस तरह से तिरछा करके मिला देना है। सो यहाँ इस वाले पॉइंट पर यानी 6 इंच की जो हमने मोरी दी थी यहाँ से यहाँ तक मार्क करना होगा। सो गाइज़ ये मार्किंग करने के बाद जो हमारी स्लीव ओपनिंग है इसको भी मैं सीधा कर देती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो ये 6 इंच की विड्थ है हमारी स्लीव ओपनिंग की विद मार्जिन। इसके बाद देखिए इस मार्क को आप इस तरह से भी कर सकते हैं और या फिर इसको आप हल्की सी गोलाई देकर भी मिला सकते हैं। तो दोनों, दोनों तरह से आप कोई भी शेप ले सकते हैं। मैं ये गोलाई वाला शेप लूँगी। इसके बाद अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो लीजिए कटिंग हमारी इस तरह से हो गई है। इसके बाद यहाँ 2 इंच का जो हमने मार्क किया था इस मार्क को हमने यहाँ लाकर मिलाना है। सो तिरछा इंच टेप रखेंगे और मार्क कर देंगे। अब हमने इसी मार्क पर कट करना होगा। तो इसी के साथ हमारे Abaya की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। आगे से जो हमारा फैब्रिक बचा है इसमें से हम नेक पट्टी और कफ बनाएंगे। तो एक पीस मैं निकाल लेती हूँ नेक बनाने के लिए एंड इसको मैं पहले डबल फोल्ड करूँगी चौड़ाई वाली साइड से। इसके बाद मैं इसको फोर फोल्ड कर लूँगी।
नेक की लंबाई चौड़ाई के हिसाब से मैंने पट्टी को निकाल लिया है। अब देखिए ऊपर शोल्डर की तरफ हमारा आधा इंच कंधी जॉइंट करने में चला जाएगा, तो यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। एंड इस वाले फैब्रिक को हमने इस मार्क के नीचे की तरफ रखना है, यानी जो हमने मार्क किया है इसको छोड़ते हुए हमने फैब्रिक यहाँ सेट करना है, because कंधी हमने पहले ही स्टिच करनी होगी। अब हमने अपने नेक की विड्थ लेनी है, तो मैं पौने तीन इंच ले रही हूँ। नेक की गहराई चार इंच। आप अपने हिसाब से नेक की लेंथ थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो यहाँ पर ज़्यादा लंबा चौड़ा हमने नेक नहीं बनाना होता है Abaya में। एक स्क्वायर शेप बनाकर अपने नेक की शेप दे देंगे। इसके बाद हम सभी लेयर की कटिंग एक साथ कर लेंगे। सो गाइज नेक की जो स्ट्रिप है वो हमारी राउंड में रहेगी, कोई भी जॉइंट नहीं आएगा। कंधी को हमने स्टिच करने के बाद नेक की पट्टी जॉइंट करनी है। अब नेक स्ट्रिप की जो चौड़ाई है वो हम डेढ़ इंच ले लेंगे। सो अच्छे से सेट करके रखेंगे और यहाँ से इसकी गोलाई में डेढ़ इंच लेते हुए कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद देखिए ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसके बाद देखिए नीचे वाला जो हमारा दामन है इसको आप सीधा भी रख सकते हैं, हल्की सी गोलाई भी दे सकते हैं। तो मैं ढाई इंच की क्रॉस पर इसको इस तरह से कट करूँगी गोलाई देते हुए। आप चाहें तो इसको सीधा भी रख सकते हैं। तो यहाँ आकर कटिंग कंप्लीट होती है। अब हमने स्टिचिंग करनी है, तो स्टिचिंग करने के लिए सबसे पहले हम कंधी जॉइंट करेंगे। तो पहले बैक वाला पार्ट में ओपन कर लेती हूँ, इसकी राइट साइड ऊपर की तरफ रखेंगे एंड इसके ऊपर अब हम अपना फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे जिस पर हमने बटन पट्टी बनाई है। तो इसकी जो रॉन्ग साइड है वो ऊपर रहेगी और राइट राइट साइड नीचे की तरफ, इस तरह से। अब कंधी की साइड से लगभग हम आधा इंच का दबाव लेते हुए दोनों तरफ सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हमने नेक रेडी करना है। तो नेक की जो हमने स्ट्रिप कट की थी इसके ऊपर रखेंगे सिंपली एक पैर की सिलाई लगाकर छोटे छोटे हमने कट लगाने हैं एंड इसके बाद इस पट्टी को हाफ में इस तरह से फोल्ड कर देंगे और फिर अंदर की तरफ फोल्ड करके नेक अपना फिनिश कर लेंगे। तो लीजिए नेक हमारा फिनिश हो चुका है। अब हमने इसमें अब फिटिंग लगानी है, तो फिर से इसको राइट रॉन्ग साइड में ऊपर की तरफ कर लेंगे और राइट साइड इसकी अंदर की तरफ। अब ये वाली जो साइड है ये हमारी साइड वाली है, यानी यहाँ पर हमने फिटिंग लगानी है। तो दोनों साइड में हमने इसी तरह से फिटिंग लगानी है एंड इसके बाद हम यहाँ घेरा फोल्ड कर लेंगे। तो लीजिए फिटिंग लगाने के बाद हमने इसका घेरा भी फोल्ड कर लिया है। इसके बाद अब हमने इसका कफ बनाने हैं। सो कफ बनाने के लिए हमें यहाँ पर फैब्रिक की ज़रूरत पड़ेगी। जो बचा हुआ फैब्रिक है उसमें से मैंने ये दो पट्टियाँ कट कर ली हैं। इनको मैंने एक एक साइड से फोल्ड कर लिया है। इसके बाद इनकी जो लेंथ है वो छः इंच है। तो यहाँ से हमने लगभग पौन इंच फैब्रिक फोल्ड किया है और इनकी जो इस तरह से चौड़ाई है वो हमें बीस इंच लेनी है। अब कफ हमने कैसे रेडी करने हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमने इलास्टिक थ्रेड लिया है ब्लैक कलर का। सो इसको अब हम अपनी बाबिन डिब्बी में भर लेंगे। सो भरने के बाद अब हम इसको अपनी डिब्बी में इंसर्ट करेंगे। जितनी भी ज़रूरत होगी हम उसी के हिसाब से इलास्टिक थ्रेड भर लेंगे।
इसके बाद अब हमने देखिए डिब्बी का जो स्क्रू होता है उसको थोड़ा सा लूज़ कर लेना है, क्योंकि इलास्टिक थ्रेड थोड़ा मोटा होता है तो इस वजह से हमने ये वाले स्क्रू को लूज़ करना होगा ताकि ये जो पत्ती है यहाँ पर गैप हो जाए और हमारा इलास्टिक थ्रेड आसानी के साथ बाहर की तरफ निकले। अब हमने डिब्बी को नीचे मशीन में सेट कर लेना है। ऊपर की तरफ हम वही कलर का धागा डालेंगे जिस कलर का हमारा Abaya होगा। तो धागे की हेल्प से हमें इलास्टिक थ्रेड को ऊपर की तरफ निकाल लेना है। ये देखिए ऊपर की तरफ आ गया है। अब हमने इसकी रॉन्ग साइड में, मैं आपको दिखा देती हूँ, ये इसकी रॉन्ग साइड है। तो रॉन्ग साइड हमने नीचे की तरफ रखनी है और राइट साइड ऊपर की तरफ। जो हमने सिलाई लगाई है यानी नेफा फोल्ड किया है, यहाँ से एक पैर नीचे की तरफ हमने सिलना स्टार्ट करना है। सो याद रहे ये जो सिलाई लगा रहे हैं हम, ये सीधी तरफ लगा रहे हैं, इसकी रॉन्ग साइड नीचे की तरफ है। तो दोनों कफ मैं एक साथ ही रेडी करूँगी। तो इस तरह से मैं सिलाई करती जाऊँगी और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे छोटे-छोटे गैदर्स बनने लगे हैं। अब ये वाली साइड मैं इधर से स्टार्ट करूँगी। अब यहाँ जो गैप ले रही हूँ वो मैं एक पैर ले रही हूँ, आप आधा इंच भी ले सकते हैं। सो बस हमने दोनों कफ को इसी तरह से सिलना है। सो दोनों कफ के जो सिरे हैं वो मैंने मिला लिए हैं ताकि जो हमारा इलास्टिक थ्रेड है वो वेस्ट ना हो। सो गाइज़ अगर आपका मशीन में इलास्टिक थ्रेड नहीं चलता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं, हो सकता है मैं आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे सकूं। सो देख सकते हैं आप इस तरह से हमने पूरी गोलाई में यानी दोनों कफ को एक साथ ही हमने स्टिच कर लिया है इलास्टिक थ्रेड के साथ। एंड लास्ट में हम थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ देंगे क्योंकि हमें इसको Abaya के साथ अटैच करना होगा। तो लगभग आधा से पौन इंच फैब्रिक ऊपर की तरफ छोड़ देंगे। तो ये हो गए हमारे दोनों कफ रेडी। अब इनको कट करके सेपरेट कर लेते हैं जो जॉइंट वाला पार्ट है। इसके बाद अब हमने नीचे वाला जो इलास्टिक है उसको निकाल कर नॉर्मली जो थ्रेड है हमारा वो डालेंगे, क्योंकि अब हमने इसमें फिटिंग लगानी है। तो फिटिंग लगाने से पहले ये देख सकते हैं आप, ये पौन इंच फैब्रिक मैंने फोल्ड किया था, यानी यहाँ नेफा जो बनाया था इसमें हम ये इलास्टिक इंसर्ट करेंगे। इसकी चौड़ाई आधा इंच है और लंबाई मैंने नौ इंच ली है। तो नौ इंच हमने अपनी कलाई के हिसाब से ले ली है, यानी दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे ताकि जो दबाव में भी जाएगा। अब इस इलास्टिक को नेफे में इंसर्ट कर लेंगे। आप चाहें तो एक इंच चौड़ी भी इलास्टिक डाल सकते हैं, बट आपको नेफा एक इंच चौड़ा ही बनाना होगा। तो देखिए दोनों सिरे मैंने साइड से निकाल लिए हैं। अब इलास्टिक के दोनों सिरे जो ओपन वाली साइड है इसको हम सिलाई लगाकर बंद कर लेंगे ताकि जो इलास्टिक है वो हमारी अंदर की तरफ ना चली जाए। तो इस तरह से हमारी इलास्टिक डल चुकी है। अब हमने इसमें फिटिंग लगा लेनी है। सो यहाँ से लगभग एक इंच का दबाव में छोड़ूंगी और दोनों कफ फिटिंग लगाकर रेडी कर लूँगी। तो ये हमारे कफ रेडी हो गए हैं। देख सकते हैं आप हमारी कलाई के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट हैं। अब दोनों कफ को हमने इसके साथ अटैच करना है। तो कफ को मैंने सीधा रखा है और Abaya हमारा रॉन्ग साइड में है। कफ की जो सिलाई वाली साइड है यानी फिटिंग वाली साइड, वो हमने Abaya की फिटिंग के साथ मिलाकर यहाँ पर सिलाई लगानी है। कफ का फैब्रिक एक्स्ट्रा है तो इसमें थोड़ी थोड़ी हमारी गैदर्स आएंगी और Abaya का जो फैब्रिक है हमारा यानी Abaya की गोलाई वो हमारी लगभग पाँच इंच है। सो इस तरह से हमने दोनों कफ को इसके साथ अटैच कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। अब इसको मैं राइट साइड में टर्न कर लूँगी। इसके बाद मैं इसको आयरन कर लूँगी ताकि जितनी भी हमारे सिलाई वाला एरिया है वो अच्छे से सेट हो जाए और नेक पर भी मैं अच्छे से आयरन कर लूँगी। आयरन करने के बाद अब हमने ये जो शो पट्टी है यानी बटन पट्टी, इसके ऊपर मैं बटन लगाऊंगी। बटन आप अपनी पसंद के कोई भी ले सकते हैं, मैं ये रेडीमेड बटन लगा रही हूँ। सो इस तरह के ये डायमंड बटन है, आप चाहें तो फैब्रिक बटन भी लगा सकते हैं। सो बस यहाँ पर जो होल होता है इसको हमने तीन चार टाँकों के साथ टक कर लेना है और नीचे की तरफ मैं अच्छे से इसको लॉक कर लूँगी। और इसी तरह से आगे भी जितने भी बटन हमारे पास हैं वो हम यहाँ बटन पट्टी पर लगाकर इसको सेट कर लेंगे। और इसी के साथ बटन की जगह मैं आपको एक सजेशन और देना चाहती हूँ। अगर आप बटन लगाना नहीं चाहते तो आप यहाँ पर छोटे-छोटे पैचेस भी लगा सकते हैं। मार्केट में काफ़ी आसानी के साथ वो मिल जाते हैं, जिससे आपका Abaya और ज़्यादा फैंसी लगेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने ये बटन लगाया है, बाकी बटन भी मैं ऐसे ही लगा लूँगी। सो इसी के साथ हमारा Abaya रेडी हो गया है। अगर आप इस तरह का front open with shirt collar abaya बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मेरी ये वाली वीडियो देखनी होगी, क्योंकि इसमें मैंने Shirt Collar और फ्रंट ओपन कटिंग स्टिचिंग बताई है। बाकी आप लेंथ बढ़ा सकते हैं, जो बिल्कुल आपका Abaya बिल्कुल इसी तरह से रेडी हो जाएगा। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में ज़रूर मिलेगा। एंड गाइज, Abaya में अगर आपको कोई और डिज़ाइन बनवाना है तो उसका पिक आप मुझे इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई है और अब तक आपने इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.